नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 20 जून सन 2023। दोस्तों, स्पाइस यानी मसालों पर देश का पहला चैनल जो आपको लगातार अपडेट और विश्लेषण देता है और देश और मसालों के देश के विभिन्न हिस्सों के भाव भी प्रदान करता है। आपको यदि मसाले के निःशुल्क भाव चाहिए, जीरा, धनिया, लाल मिर्च, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, सौंफ, मेथी, तो आप हमारे निःशुल्क भाव उपलब्ध हैं। इसके लिए आप दिए गए नंबर को आप सेव कीजिए और मसाला भाव और अपनी कंपनी का नाम लिख के आप हमें व्हाट्सअप करें। फ़ोन ना करें, सिर्फ व्हाट्सअप करें, हम आपको निःशुल्क भाव प्रोवाइड कराएंगे। लेकिन यदि स्पाइस यानी मसालों के अंदर तेज़ी मंदी या आगे के एक से दो महीने क्या होने की संभावना है, उसके लिए आपको रिसर्च रिपोर्ट के लिए भुगतान करना पड़ सकता है। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे बड़ी इलायची के लिए। दोस्तों, देश की प्रमुख बड़ी इलायची के उत्पादक राज्यों में तापमान ऊंचे बने से बचे बने रहने की वजह से और फसल को नुकसान के समाचार हैं। इसकी वजह से बड़ी इलायची में आने वाली फसल लगभग सत्तर प्रतिशत तक खराब होने की संभावना बन गई है। इससे पहले हम आगे चले, हम दिल्ली मार्केट के मसालों के भाव आप तक पहुंचा रहे हैं। काली मिर्च के भाव मरकरा 530 से 535, आइटम ग्यारह दशमलव पाँच नंबर पचपन सौ पाँच हज़ार पाँच सौ पचास से पाँच सौ साठ और बारह दशमलव पाँच नंबर पाँच सौ नब्बे से छः सौ रुपये है। बड़ी इलायची के भाव छः सौ पैंतालीस से छः सौ पचपन और कैची कट छः सौ पचहत्तर से छः सौ अस्सी के भाव हैं। दिल्ली के अंदर छोटी इलायची के भाव ओपन माउथ यानी खुला मुंह एक हज़ार से एक हज़ार पच्चीस, छः दशमलव पाँच एम एम, साढ़े छः एम एम के एक हज़ार से एक हज़ार पचास और साढ़े सात एम एम पंद्रह सौ से पंद्रह सौ पचास के भाव हैं। आठ एम एम के भाव उन्नीस सौ से दो हज़ार पचास के भाव बताए जा रहे हैं। दालचीनी के भाव दो हज़ार दो सौ पच्चीस से दो हज़ार दो सौ पैंतालीस रुपये प्रति के जी, जायफल के पाँच सौ साठ से पाँच सौ पैंसठ रुपये प्रति किलो, जावित्री साथ साथ लाल मिर्च तीन सौ चौंतीस नंबर दिल्ली के अंदर तेईस हज़ार पाँच सौ से चौबीस हज़ार बिक रही है और तीन सौ इकतालीस नंबर तेईस हज़ार से तेईस हज़ार पाँच सौ। फटकी के भाव दिल्ली में बारह हज़ार से बारह हज़ार पाँच सौ है और तेजा चौबीस सौ तो चौबीस हज़ार पाँच सौ से पच्चीस हज़ार के भाव हैं। फुलकट लाल मिर्च उनतीस हज़ार से इकतीस सौ के भाव हैं। ईरोड गट्टा एच टी छियासी से सत्तासी और मनी सेलम फली छियानवे सौ से अट्ठानवे सौ है। मोटी फली ग्यारह हज़ार दो सौ से ग्यारह हज़ार तीन सौ के भाव हैं। जीरा दिल्ली के अंदर सामान्य पचास हज़ार पाँच सौ से इक्यावन हज़ार और मशीन क्लीन बावन हज़ार से तिरपन हज़ार के भाव हैं। मशीन क्लीन अच्छी क्वालिटी छप्पन हज़ार पाँच सौ से सत्तावन हज़ार के भाव हैं और सौंफ के अंदर भी मोटी सामान्य सौंफ चौबीस हज़ार से पच्चीस हज़ार, बढ़िया क्वालिटी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से छब्बीस हज़ार और बारीक सामान्य छब्बीस हज़ार से छब्बीस हज़ार पाँच सौ के बताया जा रहा है। शानदार बढ़िया क्वालिटी के सौंफ सत्ताईस हज़ार से अट्ठाईस हज़ार के भाव बताए जा रहे हैं। कलौंजी के भाव उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार रुपये के भाव हैं। धनिया बादामी दिल्ली में छियासठ सौ से सात हज़ार, ईगल बहत्तर सौ से तिहत्तर सात हज़ार तीन सौ, ग्रीन नौ हज़ार चार सौ से ग्यारह हज़ार और ग्रीन बढ़िया बारह हज़ार दो सौ से तेरह हज़ार छः सौ के बाद है। अजवाइन के अंदर जावरा चौदह आठ सौ से पंद्रह तीन सौ, करनूल अठारह हज़ार से उन्नीस हज़ार और जामनगर इक्कीस हज़ार से बाईस हज़ार के भाव हैं। तो दोस्तों ये थे दिल्ली के भाव। अब हम आगे बात करते हैं बड़ी इलायची के ऊपर। दोस्तों बड़ी इलायची में तापमान के फ्लक्चुएशन की वजह से फसल लगभग 50 से 70 परसेंट तक नुकसान होने की संभावना जताई जा रही है। गौरतलब है कि हम आपको छोटी या बड़ी इलायची के लगातार अपडेट देते हैं। गौरतलब है कि बड़ी इलायची की देश में दो फसलें आती हैं। पहली फसल अगस्त या सितंबर के पहले पखवाड़े में आती है और यदि हम आ, सूचनाओं पे बात करें तो प्रमुख उत्पादक राज्य इस बार तापमान सामान्य से ऊंचा बताया गया है। इसकी वजह से फसलों में कीड़े का प्रकोप हुआ और इस और इस वजह से बड़ी इलायची की पहली फसल 70 प्रतिशत तक हानि की समाचार बता मिल रहे हैं। दूसरी फसल भी कमजोर ही आने का अनुमान है। इसकी वजह से स्टॉकिस्टों की दिवाली बढ़ने से कि थोक किराना बाजारों में बड़ी इलायची के भाव में 40 से 45 रुपए तेज हो गई है। फिलहाल ये 645 से 655 रुपये प्रति किलोग्राम के ऊपर ट्रेड कर रही है। दोस्तों आवक की यानी अराइवल कंपैरेटिवली डाउन होने की वजह से नीलामियों में भी इसकी औसत नीलामी कीमत में हाल में थोड़ी तेजी आ गई है। पंद्रह जो जून को हुई जो तेज होकर ये 500 से 500 800 रुपये प्रति किलोग्राम तक पहुंचने की सूचना भी मिल रही है। आसाम में इस बार दूसरी फसल भारी नुकसान की चर्चाएं भी सुनी जा रही हैं और इन चर्चाओं पर यदि भरोसा कर लिया जाए तो इस हाल में ही बड़ी इलायची की आपूर्ति के अंदर गिरावट हो सकती है और अराइवल घटने से इसके इसके दाम बढ़ सकते हैं। दूसरी ओर भूटान और सिक्किम में भी फसल के हानि की समाचार आ रहे हैं। इसका मतलब यही है कि घरेलू बाजार में बड़ी इलायची का अराइवल पर दबाव आ सकता है और और इसके अंदर आगे तेजी की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। दोस्तों देश की पहली इलायची की इलाई, बड़ी इलायची की पहली फसल सामान्य से कमजोर आई थी और ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है कि पहली फसल के बाद मुख्य फसल यानी दूसरी फसल भी सामान्य की अपेक्षा लगभग 30 प्रतिशत तक कम आने की, की थी। और यही वजह है कि बीते सीजन में बड़ी इलायची की नीलामी रेगुलर नहीं हो पाई थी। नेपाल से भी बड़ी इलायची का भारी मात्रा में भारत आयात करता है और सूचना के आधार पर नेपाल इस समय बड़ी इलायची का स्टॉक पाँच से दस हजार बोरी का ही बचा हुआ है। वहां से आयातित बड़ी इलायची का आयात अब पड़ते में शायद ना है और फिलहाल छः सौ साठ रुपये प्रति किलोग्राम के स्तर पर बना होने की समाचार मिल रहे हैं। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में के मात्रा के आधार पर बड़ी इलायची का निर्यात पाँच प्रतिशत घटकर 1823 टन हुआ था और आय नाममात्र ग्यारह प्रतिशत घटकर एक सौ सैंतीस दशमलव दो शून्य करोड़ हुई थी। एक वर्ष एक वर्ष पूर्व समान अवधि में एक सौ चौवन दशमलव चार आठ करोड़ मूल्य की उन्नीस सौ इक्यासी टन बड़ी इलायची का निर्यात हुआ था। आगामी दिनों में इलायची के अंदर अब एक बड़ा प्रश्न बन गया है। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि जैसे ही समाचार फसल खराब के होते हैं उस समय तुरंत भाव के अंदर कुछ मामूली तेजी और अच्छी तेजी बन जाती है और उसके बाद दाम धड़ाधड़ाम से नीचे गिरने लगते हैं। तो दोस्तों, अब एक महत्वपूर्ण यह है कि जिन्होंने नीचे के दाम पे बड़ी इलायची खरीदी थी उनके लिए तो ठीक है, लेकिन क्या ऊपर के भाव में इलायची खरीदनी चाहिए बड़ी? इसकी विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.